नमस्कार दोस्तों मैं हो रहुल जैफ लीगल लीगल चैनल में आपका स्वागत करता हूँ देखिए एक प्रॉपर्टी पैसा जूलरी गोल्ड और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं बहुत सी महेंगे एसेट्स होती हैं जो पदी पत्ती के बीच में आपस में लेंदेन में चलती रहती हैं खास दोर से शादी जे पहले शादी के बाद या उसके आसपास होता रहता है अब क्या होता है कि जब आपका legal separation हो रहा होता है या आपका divorce होने वाला होता है या फिर चलते case के अंदर आप क्या उस तरह के पैसे को demand कर सकते हैं अपनी wife से अगर आप पत्नी हैं तो क्या इस तरह के पैसा, समान, संपत्ती, car, गाड़ी क्या demand कर सकते हैं तो यह amicably होने वाला settlement भी बन सकता है और नहीं तो आप इसको enforce भी कर सकते हैं यह option आपको आपके Hindu marriage act में मिलता है दिक्कत क्या है कि इसको लागू क्यों नहीं करवाए जाता क्योंकि अगर जूटी महिला इसको लागू करवाएगी अगर उसने जूट बोलकर केस लगाया है तो उसको फायदा मिलेगा नहीं बलकि उसको loss हो जाएगा तो उसको सब को साबित करना पड़ेगा और पती अगर इसको करता है तो पती को फायदा होता है इस तरह दर नाम की जूटी लिस्ट डिमॉलिश होती है बर ऐसा आख सर्प मुझे लगता है शायद पतियों के खिलाफ किसी शलियंत्री की वज़े से या गलत गाइड करने की वज़े से इस तरह की रेमिडीज को हजबन को नहीं दिया जाता है इसलिए दोस्तों हम कहते हैं कि आप एजुकेटेड होई है एजुकेटेड होने से आपको खुद अपने केस की समझ पैदा होगी और रिजल्ट निकाल पाएंगे अब क्रैश कोर्स इसी के लिए है जिसके अंदर आप अपनी टैयरी खुद कर सकते हैं या फिर आप चाहते हैं कि आप अपना केस खुद लड़ें या अपने केस को डारेक्ट डील करें चाहे वकील हो तो भी पर मेरी टीम अपने अनभव को आपके साथ जोड़ें जिससे कि ही रहे तो यह है हमारे अनभव की पावर आपसे पहले जितने लोगों ने इन कोर्स को जॉइन किया वो इन ही चीजों का आनद ले रहे हैं और बहुत मज़े में लाइफ को बहुत स्ट्रॉंग ली जी रहे हैं इस वक्त जब आप लोग अपनी केस की टेंशन कर रहे होंग मगर हम आपको भी कहेंगे कि इस वक्त अपनी life को enjoy कीज़ए को लिए कोर्से जॉइन कभी और कर लेना केस के बारे में कभी और सोच लेना कोई और किसी की चीज के बारे में सोचना है बाद में सोच लेना enjoy करो क्योंकि अगर आप दिमाग को खाली नहीं करोगे तो तकलीफ में हैं और समाधान नहीं मिल रहा है तो WhatsApp नंबर पे आप appointment लेके book करा लीजे उसके बाद दिये वे टाइम पर मेरा call आएगा solution करने की कुशिश की जाएगी समस्या का समाधान ये है कि समस्या कभी कोई समस्या नहीं है इसको बकायदा आप यूदे cases के अंदर बहुत अच्छे तरीके से बहुत बढ़िया solution के रूप में निकाल सकते हैं पर जब मैं ऐसी बाते बताता हूँ तो कई लोगों को हवा हुआ ही लगती है और कई लोगों को solution तो यह है कि हमसे संपर्ग में रही है जुड़े रही है किसी भी तरीके से जो आपको अच्छा लगता है बाइपॉइंट्मेंट बाइक कोर्स या कैसे भी पर फिलाल मैं आपको यह जो रेमेडी बता रहा हूँ इसमें थोड़ा सा आपको situation plannings भी जोडनी पड़ेगी वो situations जो आपके सामने आएंगी उसी के ओपर depend करता है इसलिए आप expect करेंगी वीडियो में यह चीज जोड़ेगी तो नहीं है देखे यह पुरुष धन जैसा है जो पुरुष धन होता है उस पे आपका पूरा हक है एक चीज तो यह है अब दिया गया है अर एक चीज नहीं जैसे कुछ property होती है जैसे आपका पैसा है आपने बीवी को दे रखा है किसी वाज़े से और वो उसको account में रखे रखे ले गए अब आपने account से उसको दिखा रखा है कि आपके account से वो पैसा गया है वाँ तो वो पैसा आप recover करवा सकते हैं इस तरीके से जो मैं बताने जा रहा हूँ दूसरा आप माल वीजिए आपने अपनी कोई gold का समान अपनी wife को दे रखा था और उसका एक ठिक ठाक सा सबूत आपके पास है या कोई गवा है तो अगर आप उसको रखके और वो चीज रिकवर करवाना चाहते हैं तो इसके अं लग हो रहे हैं तो आपकी पतिनी ने आपसे जो भी कुछ लिया है वो सब वापिस उसको देना पड़ेगा उस पर उसका हक नहीं है तो इस तरह की चीज़ें आप रिकवरी में डाल सकते हैं इस सक्षन के थूँ यह है सक्षन 27 Hindu marriage act दूजरी चीज इसमें एक और benefit है कई वा दिया तो इसको भी आप जब revenue department में properties act के साथ इसको attach करते हैं तो यह भी settlement हो जाता है मतलब इसमें अगर आपकी पत्नी जो है अगर आप डाइवर्स डिगरी के साथ जा रहे हैं डाइवर्स ले लिया है या अपील भी कर रहे हैं तो एक बार इसको भी साथ में आप लगा द के bills होने चाहिए आपके पास evidence होने चाहिए या फिर आपके पास गवाँ होने चाहिए relief मिलता है और 100% मिलता है इस पर judgments तो बहुत सारे आये हैं पर इस पर मैंने देखा है कि अक्सर लोग practice करते हुए नहीं मिलते जबकि आपके Hindu marriage act में ही लिखा हुआ section देने आपको बिता आपको वीडियो अच्छा लगा लाइक कीज़ेगा शेर कीज़ेगा सब्सक्राइब कीज़ेगा और जाते यादे comment section में ज़रूर बताएगा recovery कब कर स्टार्ट करने जा रहे हैं यह सरफ वीडियो देख क्या है बढ़ेंगे thank you